तो जैसे कि आपको पता ही होगा कि भाई गर्मी धीरे धीरे बढ़ती जा रही है और ऐसे में खास करके जो गांव वाले इलाके होते हैं ना, वहां पे रात को हमेशा खाने पीने के टाइम पे लाइट चली जाती है और पूरे घर में अंधेरा हो जाता है। तो ऐसे में ज़्यादातर जो गांव के लोग होते हैं वो क्या करते हैं, अंधेरे से बचने के लिए emergency light वगैरह का सहारा लेते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोगों के घरों में इन्वर्टर वगैरह नहीं होता। जैसे कि सिटी वगैरह में ज़्यादातर लोगों के घर में इन्वर्टर होता है। तो वहाँ पे क्या होता है फ्रेंड कि जब हम मार्केट से बनी बनाई emergency light का यूज करते हैं ना, तो उनकी जो बैटरी की क्वालिटी होती है वो इतनी अच्छी नहीं होती, जिसकी वजह से उनको अच्छा बैटरी बैकअप नहीं मिल पाता। तो इसीलिए फ्रेंड मैं आज की वीडियो के अंदर आपको बहुत ही कम पैसे के अंदर एक पावरफुल emergency light बना के दिखाने वाला हूं, जिसे आप भी अपने घर पे बना के यूज कर सकते हो। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड, सबसे पहले आपको क्या करना है, बिजली वाली दुकान पे जाके इस टाइप का प्लास्टिक का ये बॉक्स लेना है। ये खाली आपको बॉक्स मिल जाएगा किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे। और ये बॉक्स जो है ये मुझे मिला है यहाँ की लोकल मार्केट में पच्चीस रुपए का। तो आप अपनी लोकल मार्केट में देख सकते हो पच्चीस से तीस रुपए के अंदर बड़े आराम से ये बॉक्स मिल जाएगा। अब उसके साथ में देखिए फ्रेंड, हमें क्या करना है, एक स्विच लेना है। आपको अच्छी क्वालिटी का एक स्विच लेना है और ये स्विच मुझे मिला है यहाँ के लोकल मार्केट में दस रुपए का। तो पच्चीस रुपए का ये हो गया और दस रुपए का ये हो गया, पैंतीस रुपए। और उसके बाद देखिए आपको इस टाइप का एक सॉकेट लेना है। अब ये जो सॉकेट है ये आप कोई भी खराब सॉकेट भी ले सकते हो और अगर आपके पास कोई भी खराब सॉकेट नहीं है तो आप नया भी ले सकते हो। तो ये भी आपको मार्केट में पंद्रह से बीस रुपए के अंदर बड़े आराम से मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमें इस टाइप का ये सॉकेट ले लेना है। अब यहाँ पे देखिए हम कनेक्शन कैसे करेंगे वो देख लो, बिल्कुल ध्यान से देखना सारी चीजें। तो यहाँ पे जैसे कि हम इस टाइप का जब बॉक्स लाते हैं ना, तो इसके अंदर ये तो स्विच तो आराम से आ जाएगा इसके अंदर, ठीक है। इस स्विच को हम यहाँ पे लगाते हैं तो ये बड़े आराम से आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे ये जो हमारा सॉकेट है ये इसके अंदर नहीं आ पाएगा। तो ये इसके अंदर कैसे आएगा ये चीज देख लो। काफी सारे लोगों को कंफ्यूजन रहती है कि यार इसको हम कैसे लगाएं इसके अंदर। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड, स्विच को हम इस साइड में करने वाले हैं और इसको हम इस साइड में लगाएंगे। तो इसको अगर हम पीछे से देखेंगे, देखो यहाँ पे देखिए इस साइड में आपको ये प्लास्टिक के अंदर कट दिखाई दे रहा है ना इस साइड में। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, प्लास्टिक को काट सकते हैं, जबकि इसके अंदर ऐसा नहीं है। तो इस साइड जहाँ पे आपको ऐसा कट दिखाई दे वहां से आप इसे इजीली काट सकते हो। तो काटने के लिए आपको क्या करना है, आप कोई भी कटर या फिर कोई भी आरी का ब्लेड वगैरह ले सकते हो। जैसे कि मेरे पास ये ब्लेड है, इसकी मदद से देखिए हम यहाँ पे इसको काटेंगे। ये देखिए इस तरीके से आपको काटना है। जैसे अगर आप घर पे कोई बिजली का बोर्ड भी बना रहे हो तो वहां पे भी आपको ऐसे ही काम करना पड़ेगा। ये देखिए इस तरीके से हम इसको काट रहे हैं और बहुत ही आसानी से कट भी जाता है। इसके अंदर ज़्यादा कुछ आपको जोर लगाने की जरूरत नहीं है। ये देखिए ये हमने कर लिया। अब उसके बाद यहाँ पे हम अंगूठे से जोर लगाएंगे और ये देखिए टूट के हमारा अलग हो जाएगा। ये देखिए ये हमने बड़े आराम से इसको कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड, एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये जो बॉक्स है ना इसमें कंपनी का नाम वैसे तो ये इस तरीके से होना चाहिए, लेकिन हम इसको उल्टा करेंगे क्योंकि हम चाहते हैं कि बटन हमारा इस साइड में रहे और सॉकेट हमारा इस साइड में रहे, तो उससे कोई फर्क भी नहीं पड़ने वाला। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, अब ये जो है बटन इसको हम यहाँ पे इसके जो पेच हैं, ये देखिए इसके साथ में इस टाइप के पेच आते हैं, इसको लगा के टाइट कर देंगे। देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे टाइट कर रहे हैं। तो मैं एक नट को आपको लगा के दिखा रहा हूँ, इसी तरीके से आपको बाकी के भी नट को लगा लेना है। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से हमने टाइट कर लिया है और इसको देखिए यहाँ पे ये जगह देख लेनी है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा इसे पीछे कर दोगे तो गैप हो जाएगा, तो उसी हिसाब से आपको बराबर से देख के इसे टाइट करना है। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे हमने टाइट कर दिया है। तो इस पेज को भी मैं लगा लेता हूँ फटाफट। ये देखिए यहाँ पे मैंने स्विच और सॉकेट दोनों को लगा लिया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, ये जो हमारा सॉकेट है, इस सॉकेट के बीच में देखिए यहाँ पे आपको एक पेच दिखाई दे रहा होगा। तो हमें क्या करना है, इस पेच को निकालना है। तो यहाँ पे देखिए इस पेच को हम खोल देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें खोलना है इस पेज को। ये देखिए हमने खोल दिया और इसको हम निकाल देंगे। इसके अंदर की जितनी भी चीज़ें हैं इसको निकाल देंगे, क्योंकि इसका कोई भी काम नहीं है फिलहाल। तो इसको हम क्या करते हैं, साइड में कर देते हैं, इसको हम साइड में रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए सिर्फ इसकी जो हमारे पास सॉकेट है ना, इसकी बॉडी बॉडी हमारे ऊपर का जो फ्रेम है वो हमें यूज करना है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड हमें क्या करना है। देखिए फ्रेंड यहाँ पे मेरे पास तीन एम एम की एलईडी है और यहाँ पे मैं आपको दिखा भी दूँ कि कौन सी एलईडी हम यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी सारे मेरे पास एलईडी है। तो इस लाइट के अंदर देखिए हम इस लाइट का यूज़ करने वाले हैं और इसको यहाँ के लोकल मार्केट में मटका एलईडी के नाम से जाना जाता है। आपके एरिया में इस लाइट को क्या बोलते हैं मुझे comment करके ज़रूर बताना। और ये जो मटका एलईडी होती है फ्रेंड, ये जो आजकल के कीपैड फ़ोन आते हैं ना, उसके अंदर भी जो टॉर्च के लिए एलईडी यूज की जाती है वो यही वाली एलईडी है। और इसकी जो रोशनी होती है वो बहुत ही ज़बरदस्त होती है। तो यहाँ पे हम टोटल चार मटका एलईडी का यूज करेंगे। तो ये एक होगी, ये दो हो गई, उसके बाद ये तीसरी हो गई और उसके बाद ये चौथी मटका एलईडी हो गई। ये देखिए चौथी मटका एलईडी होगी और बाकी को हम रखेंगे बॉक्स के अंदर और बॉक्स को रखेंगे साइड में। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो मटका एलईडी होती है इनके अंदर एक चीज़ आप देख लो, ये कनेक्शन के लिए आपको ध्यान रखना है। इस टाइप की जितनी भी एलईडी होती हैं उसके अंदर क्या होता है कि आपको एक लेग बड़ी मिलेगी और एक लेग छोटी मिलेगी। जब भी आप नई एलईडी लोगे हमेशा इसके अंदर आपको एक लेग छोटी बड़ी मिलेगी। तो ये जो बड़ी वाली लेग होती है ये हमेशा प्लस की होती है और ये छोटी वाली लेग हमेशा माइनस की होती है। तो इसका कनेक्शन करते समय आपको खास करके ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे अब देखिए इसको हमें लगाना कैसे है। तो यहाँ पे ये जो सॉकेट है ना, इसके अंदर आपको नीचे की तरफ चार होल दिखाई दे रहे हैं, इसके अंदर हम इस एलईडी को लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से हम लगाते हैं इसको। ये देखिए यहाँ पे ऐसे लगाएंगे और ये अंदर की तरफ ऐसे बराबर से आ जाएगी। ये देखिए इस तरीके से आ जाएगी और उसी हिसाब से हमें सारी एलईडी को लगाना है। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको लगाया और ये अंदर फिट हो गई और कितने बढ़िया लग रही है देखने में, आप खुद देख सकते हो बहुत ही बढ़िया लग रही है। तो यहाँ पे इसे यूज करना भी बहुत ही आसान है और उनकी रोशनी भी बहुत ही ज़बरदस्त होती है। और जब ये लाइट बन के तैयार होगी ना फ्रेंड, फिर देखना आप इसकी रोशनी बहुत ही बढ़िया रोशनी होती है इस लाइट की। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे हमने लाइट को बराबर से फिट कर दिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, देखिए अभी इसके अंदर क्या है, लूजिंग है। तो इस लूजिंग को ख़त्म करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा फेविक्विक। तो यहाँ पे हम फेविक्विक लेंगे। ये देखिए मेरे पास फेविक्विक है और इस फेविक्विक को हम एलईडी के साइड साइड में डाल देंगे। देखिए पहले बराबर से हमें रख लेना है, सारी चीज़ें हमारी बराबर से होनी चाहिए, कोई भी ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए, ये चीज़ आपको देख लेनी है। देखिए इस तरीके से सेट करने के बाद फेविक्विक हम डाल रहे हैं और ये फेविक्विक डालने के बाद अपनी जगह पे बड़े आराम से फिक्स हो जाएगी सारी एलईडी। देखिए इस तरीके से हल्की हल्की आपको डालना है। देखिए यहाँ पे हमने फेविक्विक डाल दी है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, थोड़ा सा पाँच दस सेकंड रुक जाते हैं ताकि फेविक्विक अपनी जगह पे बिल्कुल अच्छे तरीके से पकड़ बना ले। तो फ्रेंड लगभग 10 सेकंड हो चुकी है और फेविक्विक भी हमारी अच्छे तरीके से सूख चुकी है। तो एलईडी अपनी जगह पे फिक्स हो चुकी है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड हमें क्या लेना है, हमें लेना है एक सी टाइप का कनेक्टर। ये चार्जिंग कनेक्टर होता है और ये भी आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे पाँच से दस रुपए के अंदर बड़े आराम से मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम सी टाइप कनेक्टर का यूज कर रहे हैं क्योंकि भाई सी टाइप का जमाना है, तो यहाँ पे सी टाइप का हम यहाँ पे चार्जिंग कनेक्टर यूज करेंगे। अब इस कनेक्टर को देखिए, ये जो ऊपर वाला होल है ना, इसके अंदर हमें इसके डालना है। तो एक बार हम डाल के देख लेते हैं। तो इतने होल से तो भाई काम चलने वाला नहीं है, ठीक है। तो इस होल को हमें क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा बड़ा करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम आयरन का सहारा लेंगे। देखिए इस तरीके से सोल्डिंग आयरन है, इसको हम अंदर की तरफ ऐसे डालेंगे और थोड़ा सा इसके प्लास्टिक को मेल्ट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से मेल्ट करना है इसके प्लास्टिक को, ताकि ये जो चार्जिंग कनेक्टर है ये ईजिली इसके अंदर आ सके। ये देखिए हमने करा और उसके बाद हम एक बार डाल के देख लेते हैं, आ जाए तो ठीक है, क्योंकि ढीला हो गया तो फिर कोई मतलब भी नहीं है। तो यहाँ पे देखिए बड़े आराम से ये जो हमारा चार्जिंग कनेक्टर है ये आ गया है और इसे हम थोड़ा सा सीधा कर लेते हैं निकाल के, क्योंकि ये थोड़ा सा मेरे को टेढ़ा लग रहा है। तो प्लास कहाँ पे गया हमारा, देखिए इसको हम निकालेंगे या फिर ऐसे घुमा लेते हैं। ये देखिए घूम गया, ठीक है। तो ये हमारा चार्जिंग कनेक्टर यहाँ पे लग गया है। तो यहाँ पे नीचे की तरफ हमारी एलईडी होगी, ऊपर की तरफ चार्जिंग कनेक्टर हो गया और ये हमारा स्विच हो गया। अब इसके कनेक्शन देख लीजिए, कनेक्शन कैसे करने हैं, क्योंकि कनेक्शन में काफ़ी सारे लोगों को कंफ्यूजन रहती है। तो हमें क्या करनी है, दो वायर लेनी है सबसे पहले। देखिए यहाँ पे मैंने एक ब्लैक कलर का वायर का टुकड़ा लिया है और इस वायर को आगे से हमने छील लिया है। तो इसको वायर को थोड़ा सा आगे से मोड़ के हम ऐसे कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पे पेचकस की मदद से ये देखिए, ये जो हमारा स्विच है ना, इसका नीचे वाला जो पॉइंट है यहाँ पे हमें इस वायर को लगाना है। तो पेच को हम ऐसे ढीला करेंगे और ढीला करने के बाद देखिए वायर को हम इसके अंदर डाल देंगे। ये मैंने वायर को अंदर डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे हम इसको टाइट कर देंगे। देखिए इस तरीके से पेच को हमने टाइट कर दिया। तो एक वायर हमारी यहाँ पे लग चुकी है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हमें लेना है एक रेजिस्टेंस। ये देखिए मेरे पास एक रेजिस्टेंस है और ये हाफ वाट का रेजिस्टेंस है 4.7 ओम्स का। अब इस रेजिस्टेंस को कैसे हम पता लगाएं कि ये 4.7 ओम्स का ही है, तो इसे पता लगाने का देखिए एक तरीका मैं बताता हूँ। मैंने कल की वीडियो के अंदर भी बताया था, आज फिर बता रहा हूँ। इसे आप पता लगा सकते हो एक ऐप की मदद से। काफ़ी सारे लोगों को ये प्रॉब्लम आती है कि वो कलर कोड देख के ये नहीं पता लगा पाते कि भाई रेजिस्टेंस कितने ओम्स का है। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड आपको क्या करना है, मैं एक बार अपना टैबलेट खोल लेता हूँ। ये देखिए देखिए मैंने लॉक खोल लिया है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड यहाँ पे एक कलर कोड निकालने के लिए मैं ऐप का यूज़ करता हूँ। ये देखिए मेरे पास है आर सी सी कैलकुलेटर और ये ऐप आपको प्ले स्टोर में इजीली मिल जाएगी, वहाँ से डाउनलोड करके आप फ्री में इसे यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए इस ऐप पे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे कुछ इस टाइप का पेज खुल के आएगा। तो अब हमें क्या करना है, ये जो हमारे पास रेजिस्टेंस है इसके अंदर जो जो कलर है उस कलर को हमें इसके अंदर डालना है। जैसे कि हमारे पास जो रेजिस्टेंस है इसके अंदर देखिए, इसके अंदर हमारा येलो, वॉलेट, गोल्डन, गोल्डन, ठीक है, चार कलर हैं तो वही कलर हम इसके अंदर डालेंगे। तो पहला है हमारा येलो और उसके बाद दूसरा है वॉलेट, यहाँ पे ऑटोमेटिक आ गया। उसके बाद तीसरे में हम डालेंगे गोल्डन, ये देखिए गोल्डन, और चौथे के अंदर गोल्डन पहले से डला हुआ था। तो यहाँ पे ये चारों कलर मैंने जब सेलेक्ट करे तो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस की वैल्यू निकल के आई है वो आई हमारी 4.7। तो इस तरीके से फ्रेंड जब आपको कलर कोड देख के समझना है कि रेजिस्टेंस हमारा कितने ओम्स का है तो आप इस ऐप के थ्रू बड़े आराम से ये पता लगा सकते हो। तो है ना बहुत ही आसान। तो अब यहाँ पे देखिए इस रेजिस्टेंस को यूज कैसे करना है वो देख लो। तो इस टाइप के जितने भी रेजिस्टेंस होते हैं ना, इनके अंदर कोई भी प्लस माइनस नहीं होता, तो इसको आप किसी भी साइड से यूज कर सकते हो। तो इसको देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ से जो इसकी वायर है ना इसको ऐसे मोड़ देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें इसकी वायर को मोड़ना है। ये देखिए मैंने मोड़ दिया। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो ऊपर वाला हमारा पेच है इसके अंदर हमें इसको लगाना है। ये देखिए इस तरीके से इसके नट को ढीला करके हम इसके ऊपर इसको टाइट कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने पेच को बिल्कुल अच्छे तरीके से टाइट कर दिया है, तो हमारा रेजिस्टेंस यहाँ पे लग चुका है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड इस emergency के अंदर जो बैटरी हमें यूज करनी है वो बैटरी लेनी है। तो यहाँ पे देखिए इस emergency light के अंदर मैं ये लिथियम आयन बैटरी यूज कर रहा हूँ और ये जो बैटरी है फ्रेंड ये 3.7 वोल्टेज की है और 2600 एम एच की है। तो इस टाइप की आपको ना अच्छी क्वालिटी की बैटरी लेनी है, क्योंकि मार्केट में लोकल क्वालिटी की बहुत ही ज़्यादा बैटरी मिलती है हल्की वाली, तो आपको भारी वेट वाली बैटरी लेनी है। अब ये जो बैटरी है फ्रेंड ये मुझे मात्र बीस रुपये के अंदर मिल गई। अब आप सोचोगे यार बीस रुपये के अंदर वो भी अच्छी क्वालिटी की बैटरी, वो कैसे? तो इसके लिए आपको क्या करना है, लैपटॉप रिपेयरिंग शॉप पे जाना है और वहाँ से पुरानी लैपटॉप की बैटरी लानी है, जो कि आपको साठ से अस्सी रुपये के अंदर बड़े आराम से मिल जाएगी। और जब आप उस बैटरी को तोड़ोगे ना तो उसके अंदर इस टाइप के आपको चार सेल देखने को मिलेंगे, किसी किसी में छः सेल भी होते हैं। तो उन सेल को निकाल के आपको जो सेल सही है उसे निकाल के यूज करना है। और ज़्यादातर मैंने देखा है कि जब हम बैटरी को तोड़ते हैं ना लैपटॉप की, तो उसमें से एक आधा ही सेल ख़राब होता है, बाकी के सेल हमारे ओके होते हैं, तो वो सेल आप यूज कर सकते हो। तो उस तरीके से यहाँ पे ये बीस रुपये की मुझे पड़ी है एक बैटरी। तो यहाँ पे अब इस बैटरी के अंदर क्या होता है कि काफ़ी सारे लोगों की प्रॉब्लम ये रहती है कि उनको ये समझ नहीं आता कि इसके अंदर हम सोल्डिंग कैसे करें, क्योंकि जब वो सोल्डिंग करते हैं तो उनका सोल्डर वायर इस पर चिपकता नहीं है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, देखिए जब भी आपको सोल्डिंग करनी हो इस टाइप की किसी भी बैटरी के अंदर, तो यहाँ पे आपको हमेशा क्या करना है, सबसे पहले बैटरी को किसी भी चीज़ से रगड़ लेना है। जैसे कि मुझे यहाँ पे सोल्डिंग करनी है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इस तरीके से पहले रगड़ लूँगा। ये काम आपको सबसे पहले करना है। देखिए इस तरीके से आपको रगड़ के निशान बना लेना है। ये देखिए यहाँ पे हमने इसे रगड़ लिया। अब रगड़ने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ये नहीं कि डायरेक्ट आप सोल्डिंग करने जुट गए। उसके बाद यहाँ पे आपको किसी भी अच्छी कंपनी की पेस्ट लगानी है। ये देखिए इस तरीके से हम पेस्ट लगा रहे हैं, आप किसी भी अच्छी कंपनी की लगा सकते हो। और उसके बाद देखिए फ्रेंड, आपको कम से कम 25 वाट का सोल्डिंग आयरन यूज करना है यहाँ पे सोल्डिंग करने के लिए। और ये भी ध्यान रखना है कि आपके घर पे जो लाइट आ रही है वो लाइट कम से कम 220 होनी चाहिए, ठीक है। 200 से लेकर 220 होनी चाहिए, उससे ज़्यादा रहेगी तो आयरन फूक जाएगा और कम रहेगी तो आयरन प्रॉपर गर्म नहीं होगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। और उसके बाद जो वायर आप इसके अंदर यूज़ करोगे सोल्डिंग करने के लिए, वो वायर भी आपकी अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए। हम क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सोल्डिंग आयरन की जो बिट है ना, इसके ऊपर सोल्डर वायर को मेल्ट करना है। आपको डायरेक्ट इसके ऊपर सोल्डिंग नहीं करनी, सबसे पहले बिट के ऊपर वायर को मेल्ट कर लेना है। आपको हिसाब से मेल्ट करना है ताकि ये नीचे ना टपक जाए। इस तरीके से देखिए मैंने सोल्डर वायर को बिट के ऊपर मेल्ट कर लिया है। अब उसके ऊपर हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस तरीके से देखिए हम यहाँ पे सोल्डर को रखेंगे। ये मैंने रखा, इस तरीके से रखने के बाद देखिए आपको ऐसे आराम से इसको फिर फैला देना है। देखिए हल्का हल्का आपको फैलाना है और ये जहाँ पे हमने स्क्रैच करा था वहीं पे आपको करना है। ये देखिए बड़े आराम से जो हमारी सोल्डर वायर है यहाँ पे चिपक गई है। यहाँ पे देखिए बड़े आराम से चिपक गई, अब ये निकलने वाली नहीं है। काफ़ी सारे लोग इसके ऊपर जुटे रहते हैं जुटे रहते हैं, सोल्डर वायर नीचे टपक जाती है, इस पर चिपकती नहीं है। तो आप इस तरीके से चिपकाओगे तो यहाँ पे सोल्डर वायर 100% चिपक जाएगी। अब उसके बाद यहाँ पे जैसे कि हमें सोल्डिंग करनी है तो फिर से हम थोड़ी सी सोल्डर वायर लेंगे हल्की सी, और उसके बाद यहाँ पे जैसे कि हमें इस वायर को जोड़ना है तो ये देखिए मैं आपके सामने जोड़ के दिखा रहा हूँ। इस तरीके से बस हमें सोल्डर को ऐसे लगाना है और ये देखिए बड़े आराम से जो हमारी वायर है यहाँ पे मजबूती के साथ यहाँ पे चिपक गई है। तो इस तरीके से आपको सोल्डिंग करना है। तो यहाँ पे मैंने प्लस वाली वायर को जोड़ लिया, इसी तरीके से आप माइनस वाली को भी स्क्रैच करके ही जोड़ोगे। तो यहाँ पे प्लस वाली को जोड़ लिया और माइनस के लिए देखिए फ्रेंड यहाँ पे हल्का सा ये रैपर कटा हुआ है, तो इसको भी हम क्या करेंगे, रेती की मदद से देखिए इसके ऊपर निशान बना लेते हैं। ये निशान बना के ही आपको सोल्डिंग करनी है। ये निशान बना लिया मैंने और उसके बाद हम क्या करेंगे, पेस्ट लगाएंगे। ये हमारा माइनस पॉइंट है। ये देखिए पीछे से जो पूरी बॉडी होती है ना, पूरी माइनस की होती है, तो आप माइनस बीच में से कहीं से भी रैपर को फाड़ के पॉइंट निकाल सकते हो। और उसके बाद देखिए, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ हाथ के हाथ। यहाँ पे इस तरीके से सोल्डर वायर को लेंगे और यहाँ पे इस तरीके से लगाएंगे। देखिए इस तरीके से मैंने लगाया तो आप देखिए सोल्डर वायर हमारी मजबूती के साथ यहाँ पे चिपक गई है और ये निकलने वाली नहीं है। तो उसके बाद यहाँ पे हमें क्या करना है, एक ब्लैक कलर की वायर लेनी है। तो यहाँ पे हम ब्लैक कलर की वायर ले लेते हैं। ये देखिए मेरे पास ब्लैक कलर की वायर है और इस वायर को देखिए हम बड़े आराम से यहाँ पे अब आराम से सोल्डिंग कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे सोल्डिंग करनी है। ये देखिए बड़े आराम से देखिए यहाँ पे हमारी सोल्डिंग हो गई है। काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि सर हमसे होता नहीं है, तो आप इस तरीके से करोगे तो हो जाएगा यार, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे हमने बैटरी के अंदर वायर जोड़ना भी सीख लिया। यहाँ पे इस बैटरी को अच्छे तरीके से चार्ज करने के लिए हम एक मॉड्यूल का यूज करेंगे और वो मॉड्यूल है ये। अब इस मॉड्यूल का जो नाम है वो है टी पी चालीस छप्पन। अब ये जो मॉड्यूल होता है फ्रेंड, इसकी खास बात क्या होती है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो मॉड्यूल होता है स्पेशली इस टाइप की जो लिथियम आयन बैटरी होती है उसी बैटरी को चार्ज करने के लिए यूज किया जाता है। अब इसकी खास बात यह है कि इसके अंदर हमें दो कलर की एलईडी मिल जाती है, यानी जब हम इस मॉड्यूल के साथ में इस बैटरी के कनेक्शन कर देते हैं और इससे हम बैटरी को चार्ज करते हैं तो जब हमारी बैटरी चार्ज होगी तब तक तो इसके अंदर रेड लाइट जलेगी और जैसे हमारी बैटरी फुल हो जाएगी तो इसके अंदर नीली लाइट जलना शुरू हो जाएगी, जिससे हमें पता चल जाता है कि भाई हमारी बैटरी फुल चार्ज हो गई है। तो उस हिसाब से इस मॉड्यूल का यूज किया जाता है। अब इसका कनेक्शन कैसे करना है बैटरी के साथ में वो देख लो। तो इस मॉड्यूल के पीछे की साइड में अगर हम देखें तो यहाँ पे आपको पीछे की तरफ चार पॉइंट मिलते हैं, यहीं पे हमें वायर जोड़नी होती है। तो सबसे ऊपर वाला जो पॉइंट है इसके अंदर आप देखिए आउट प्लस लिखा हुआ है, उसके बाद इसका ये नीचे वाला पॉइंट है यहाँ पे बी प्लस लिखा हुआ है और उसके बाद ये देखिए इससे भी नीचे जो पॉइंट है यहाँ पे बी माइनस और सबसे नीचे वाले में आउट माइनस। तो यहाँ पे देखिए बैटरी वाली जो वायर जुड़ेगी वो हमारी बी प्लस और बी माइनस पे जुड़ेगी। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, बैटरी की जो प्लस वाली वायर है इसको बी प्लस में जोड़ना है। इस तरीके से आपको इस मॉड्यूल के साथ में एक कनेक्शन करने हैं जो कि बिल्कुल आसान है, कोई भी छोटा बच्चा भी कर सकता है। तो ये कनेक्शन हमारे हो गए। अब उसके बाद देखिए आगे ये कनेक्शन हमें कैसे करने हैं उस चीज़ को समझिए। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, शुरू में ही ये जो हमने एलईडी यूज करी थी इसके अंदर मैंने आपको क्या बताया था कि इस टाइप की एलईडी के अंदर एक लेग हमारी बड़ी होती है, एक लेग छोटी होती है और छोटी वाली लेग हमेशा माइनस की होती है और बड़ी वाली लेग हमेशा प्लस की होती है। तो हमें क्या करना है, सभी एलईडी की जो छोटी वाली लेग यानी माइनस वाली लेग को एक साथ में जोड़ लेना है और प्लस वाली लेग को एक साथ में जोड़ लेना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से सभी एलईडी की जो छोटी वाली लेग है उसको मैं एक साथ में जोड़ रहा हूँ। यहाँ पे इस तरीके से हमने इसको मोड़ दिया है वायर को। अब ये एक साथ इकट्ठी हो गई है सारी वायर। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, थोड़ी सी यहाँ पे पेस्ट लगाएंगे और उसके बाद देखिए यहाँ पे सोल्डर वायर से यहाँ पे सोल्डिंग कर देंगे ताकि सभी वायर का एक साथ में कनेक्शन हमारा हो जाए। तो इस तरीके से देखिए सभी वायर हमारे एक साथ जुड़नी चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ी सी सोल्डिंग हम और कर देते हैं अच्छे तरीके से। ये देखिए यहाँ पे सभी एलईडी की जो माइनस वाली लेग है उसको मैंने एक साथ में जोड़ दिया। अब उसके बाद ये जो हमारी प्लस वाली लेग है ना, उसको हमें इस तरीके से जोड़ना पड़ेगा ताकि ये माइनस वाली लेग के साथ में ना जुड़े। तो इस तरीके से देखिए हम यहाँ पे सोल्डिंग करेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने सभी एलईडी की जो प्लस वाली लेग है उसको एक साथ में जोड़ लिया है। तो यहाँ पे हमारे सभी एलईडी के प्लस माइनस के कनेक्शन हो गए हैं। अब हमें क्या करना है, ये जो रेजिस्टेंस है इस रेजिस्टेंस को हमें क्या करना है, ये जो हमारा माइनस वाला पॉइंट है इसके साथ में यहाँ पे सोल्डिंग करनी है। तो चलिए इसकी भी सोल्डिंग कर देते हैं। तो कनेक्शन को बिल्कुल ध्यान से देखना, क्योंकि भाई अगर कनेक्शन आपने गड़बड़ कर दिए तो फिर कोई भी मतलब नहीं बनेगा इस लाइट को बनाने का, क्योंकि कनेक्शन गलत हो जाएंगे तो ये लाइट हमारी काम ही नहीं करेगी। तो इसीलिए कनेक्शन को बिल्कुल ध्यान से देखना है आपको। तो ये देखिए इस तरीके से रेजिस्टेंस का कनेक्शन मैंने एलईडी के माइनस के साथ में जोड़ दिया है। ये देखिए इस तरीके से मैंने जोड़ा है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, एक वायर का टुकड़ा और लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने रेड कलर वाली वायर को जोड़ लिया है। तो यहाँ तक हमारे कनेक्शन हो गए। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड, ये जो हमने चार्जिंग कनेक्टर लगाया है इसके कनेक्शन हमें करने हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना है, इसके अंदर सबसे पहले हमें ये पता लगाना है कि जो प्लस वाली लेग कौन सी है, माइनस वाली लेग कौन सी है, और उसी हिसाब से फिर हमें इसके अंदर वायर जोड़नी पड़ेगी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए देखिए यहाँ पे ये मेरे पास सी टाइप का कनेक्टर है, इसको हम लगाएंगे यहाँ पे। और लगाने के बाद इस लेग के अंदर हमें ये पता लगाना है भाई प्लस वाली लेग कौन सी, माइनस की कौन सी। काफ़ी सारे लोगों को कन्फ्यूजन रहती है ना, तो वो चीज़ हम चेक करके कंफर्म करें। इसके लिए देखिए हम मल्टीमीटर यूज कर रहे हैं और मल्टीमीटर को हम कहाँ पे सेट करेंगे, डीसी 20 वोल्टेज पे। और यहाँ पे चलिए हम देख लेते हैं कि किसके अंदर हमें प्लस सप्लाई मिल रही है, किसमें हमें माइनस सप्लाई मिल रही है। तो यहाँ पे देखिए एक प्रोब को हम यहाँ पे लगाएंगे, दूसरी को यहाँ पे लगाएंगे। तो आप देख सकते हो फ्रेंड की 5 वोल्टेज के आसपास हमें वोल्टेज मिल रही है। ये देखिए थोड़ा सा मैं यहाँ पे कर लेता हूँ मल्टीमीटर को ताकि आप देख पाओ। ये देखिए दोबारा से मैं लगा के दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे 5 वोल्टेज के आसपास सप्लाई मिल रही है, लेकिन यहाँ पे देखिए माइनस का सिंबल भी आ रहा है। ये देखिए माइनस का सिंबल आ रहा है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, प्रोब को बदलना पड़ेगा। देखिए प्रोब को हम बदलेंगे और अब देखिए वोल्टेज सेम उतनी आ रही है, लेकिन माइनस का निशान हट गया। तो इससे हमें क्या पता चला कि ये वाली जो लेग है ये हमारी प्लस की है और ये वाली लेग हमारी माइनस की है। तो इसी हिसाब से आप भी चेक कर सकते हो किसी भी कनेक्टर के अंदर प्लस माइनस। तो यहाँ पे ये हमने पता लगा लिया। अब इसके अंदर हम रेड और ब्लैक कलर की वायर को जोड़ लेते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने दो वायर जोड़ ली है रेड और ब्लैक कलर की, ताकि हमें प्लस माइनस का पता चल जाए। तो इस वायर का कनेक्शन देखिए अब कहाँ पे करना है, ये देखिए इसको हम करेंगे। ये देखिए ये जो हमारा टी पी चालीस मॉड्यूल है ना, इसके अंदर देखिए यहाँ पे ये जो चार्जिंग कनेक्टर है, तो इस साइड में देखिए प्लस और इस साइड में माइनस को आपको सिंबल दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे हमें इस वायर का कनेक्शन करना है। तो ये देखिए यहाँ पे हमारे प्लस माइनस के कनेक्शन हो गए हैं, जो कि बिल्कुल आसान है, इतना काम हो गया। अब उसके बाद देखिए हमारे पास सिर्फ किसके कनेक्शन बचते हैं, इस लाइट के। तो इस लाइट का कनेक्शन देख लीजिए कैसे करना है, बिल्कुल आसान है। इसके लिए हम क्या करते हैं, थोड़ी सी वायर को हल्का सा काट लेते हैं। यहाँ पे इस वायर को भी हम काटेंगे। ये मैंने काट लिया। अब देख लो इस वायर को हम कहाँ पे जोड़ेंगे। ये जो हमारी एलईडी की प्लस वाली वायर है, यानी रेड वाली वायर, इसको हम आउट प्लस पे जोड़ेंगे। यहाँ पे देखिए आउट प्लस पे हमें जोड़ना है। थोड़ी सी हम सोल्डर वायर लेंगे, ये देखिए, और यहाँ पे इसको हम जोड़ देते हैं। ये देखिए, ये मैंने जोड़ दिया। उसके बाद फिर से हम थोड़ी सोल्डर वायर लेंगे और उसके बाद ये जो हमारी माइनस वाली वायर है इसको हम आउट माइनस पे जोड़ेंगे। ये देखिए यहाँ पे आउट माइनस वाली वायर को मैंने जोड़ दिया है। तो यहाँ पे जो हमारी इस लाइट के कनेक्शन है ना वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब हमें क्या करना है, अब हमें लेनी है डबल टेप। तो ये मेरे पास डबल टेप है, इसको हम क्या करेंगे, इस तरीके से फाड़ लेंगे थोड़ा सा, इसके ऊपर के रैपर को उतार लेंगे और उसके बाद देखिए इसको हम यहाँ पे लगाएंगे, कुछ इस तरीके से रहेगा। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको चिपका दिया है। और उसके बाद यहाँ पे फिर से हम डबल टेप लेंगे और बैटरी के ऊपर चिपकाएंगे। देखिए इस तरीके से बैटरी के ऊपर हमें चिपकाना है बिल्कुल बढ़िया तरीके से। और इसके ऊपर के रैपर को उतार के बैटरी को भी हम यहाँ पे लगा देंगे। और फिर से हमें क्या करना है, इसको कुछ इस तरीके से लगा के इसके ऊपर के पेज को फिट कर लेना है। तो मैं इसके ऊपर के पेज को एक बार टाइट कर लेता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने इस लाइट के चारों पेज को बिल्कुल बढ़िया तरीके से टाइट कर लिया है। तो यहाँ पे ये जो हमारी emergency light है ये बनके तैयार हो चुकी है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि इसे हम चार्ज कैसे करेंगे, उसके बाद फिर मैं आपको लास्ट में इसकी रोशनी वगैरह दिखाऊंगा। तो चार्ज करने के लिए आपको अपने एंड्रॉयड फ़ोन का चार्जर लेना है जिसके अंदर सी टाइप की केबल यूज होती हो, क्योंकि यहाँ पे हमने सी टाइप का कनेक्टर यूज करा है। तो सिंपली हम इस तरीके से देखिए यहाँ पे चार्ज लगाएंगे और चार्ज लगाने के बाद हमारी जो लाइट है यहाँ पे चार्ज होना शुरू हो जाएगी। लेकिन अब आपके दिमाग में चल रहा होगा कि भाई यहाँ पे चार्जिंग लाइट वगैरह तो कुछ जल नहीं रही, हमें पता कैसे चलेगा। तो देखिए फ्रेंड, हम चाहते तो इसके ऊपर देखिए एक रेड और ग्रीन कलर की एलईडी लगा सकते थे, लेकिन यहाँ पे हमें इस एलईडी को लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि देखिए जब अंधेरा होगा ना, क्योंकि अभी तो लाइट जल रही है मेरे स्टूडियो की, तो जैसे अंधेरा होगा, ये देखिए मैं अंधेरा करता हूँ तो आपको पूरी लाइट ही चमकती दिखेगी। अब इसके अंदर पूरी लाइट ही हमारी रेड कलर की जल रही है, जिससे हमें पता चल गया कि हाँ भाई ये चार्जिंग हो रही है। और जैसे हमारी emergency light की बैटरी फुल हो जाएगी तो यहाँ पे लाल लाइट बंद होकर नीली लाइट जलेगी। तो ये तो सिस्टम हो गया हमारा चार्जिंग का। अब यहाँ पे मैं अब इस लाइट की रोशनी चेक कराता हूँ। तो यहाँ पे देखिए चार्जिंग को मैंने बंद कर दिया है। यहाँ पे इस लाइट को ऑन करने के लिए हमें सिंपली स्विच को दबाना है। तो देखिए मैं स्विच को दबाने जा रहा हूँ और ये देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने स्विच को ऑन करा तो आप देख सकते हो पूरा एरिया ब्राइट हो गया और इसकी रोशनी बहुत ही तेज है।
मेरी आंखों में इसकी रोशनी चुभ रही है, क्योंकि इस एलईडी की जो ब्राइटनेस है ना वो बहुत ही ज़्यादा तेज़ है। पूरा एरिया देखिए ब्राइट ब्राइट हो गया है। तो यहाँ पे वीडियो के अंदर आपको लग रहा होगा कि इसकी रोशनी थोड़ी सी हल्की नीली नीली आपको दिखाई दे रही है, लेकिन जब आप इस लाइट को बना के रियल में यूज करोगे तो आपको पता चलेगा एक्चुअल इसका कलर वाइट ही है। तो यहाँ पे लाइट के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, फुल ब्राइटनेस के अंदर ये लाइट काम कर रही है। तो यहाँ पे इस तरीके से फ्रेंड ये लाइट हमारी काम करती है और लाइट को बंद करना हो तो यहाँ पे हम बंद भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखा फ्रेंड कि यहाँ पे इस टाइप की emergency light को कितने कम पैसे के अंदर हम अपने घर पे बना के यूज कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।